ओम शांति। आप सर्व को नवरात्रि की पूज्य शिव शक्तियों की बहुत बहुत बधाई हो, बधाई हो। नवरात्रि के दिन क्या आते हैं, हर एक को अपनी आराध्य देवी माँ की याद आती है। अब आराध्य देवियाँ तो बहुत सारी हैं, चौंसठ जोगिनियाँ यानी चौंसठ योगिनियाँ गाई गई हैं, पूजी गई हैं, और उन सभी की जो अधिष्ठात्री है वो कही गई है माँ जगदम्बा। तो माँ जगदम्बा की ये सब भुजाएं हैं और इन सभी भुजाओं ने क्या किया, जो भी दुखदाई असुर थे, जुल्म करने वाले असुर थे, त्रास देने वाले असुर थे, या फिर कष्ट पहुंचाने वाले असुर थे, जिसके जुल्मों से प्रजा त्राही त्राही करती थी, तो ऐसी प्रजा को उन्होंने अपनी शक्तियों से खत्म किया, भस्म किया, नाश किया। और उसके लिए उन्होंने जो शस्त्र यूज़ किए वो शस्त्र उन्हें शिव से प्राप्त थे। शिव सत्यम शिवम सुंदरम, जो सर्व आत्माओं के परम प्रिय परम पिता परमात्मा हैं, जो ज्योतिर्बिंदु हैं, क्योंकि आत्मा भी एक ज्योति है, तो ज्योति के पिता परमात्मा वह भी ज्योति बिंदु है। तो मैं ज्योति बिंदु का परिचय अभी नहीं दूंगी आपको, परंतु ये जो देवियां हैं उनके ऊपर ये अलग-अलग नाम क्यों रखे गए, तो आज मैं आपको सिद्धिदात्री देवी, पूज्य सिद्धिदात्री देवी के विषय में कुछ बताना चाहूँगी। देखिए, जीवन के अंदर और अपनी दिनचर्या में भी हमें जो कार्य कुशलता के साथ करना होता है तो हम क्या करते हैं, बचपन से ही माँ हमें उसकी विधि सिखाती है कि कैसे ये कार्य करना है। ब्रश करना है तो भी विधि सिखाती है, भोजन करना है विधि सिखाती है, चलना है, उठना है, बैठना है, खाना है, पीना है, बड़ों को रिस्पेक्ट देना है, रिगार्ड देना है, मंदिर में जाना है, पूजा करनी है, भक्ति करनी है, हमें हर बात की विधि सिखाई जाती है। क्योंकि विधि से ही सिद्धि प्राप्त होती है। पुरुषार्थ करने से प्रारब्ध मिलता है, मेहनत करने से फल मिलता है। तो हमें वह पुरुषार्थ करना पड़े जिससे हमारा भाग्य बने, और जब भाग्य बन जाता है तो भाग्य के अनुरूप जन्म जीवन मिलता है और हम उस भाग्य के कारण अपने जीवन में खुश, नाखुश, सुखी या दुखी होते हैं। तो ये जो सिद्धिदात्री देवी है वो खास विधि पूर्वक कर्म करने से सिद्धि को कैसे प्राप्त करें, ये हम भक्तों को कहो तो भक्तों को, यदि बच्चों को कहो तो वो अपने बच्चों को सिखाती है कि हर कार्य विधि पूर्वक करो। अगर विधि पूर्वक करेंगे तो सिद्धि की प्राप्ति आपको स्वतः ही आशीर्वाद के रूप में नहीं परंतु वरदान के रूप में मिलेगी। जो वरदान न सिर्फ आप स्वयं के प्रति यूज़ करेंगे, औरों को भी आप वो वरदान दे सकेंगे। अब सिद्धि प्राप्त करने विधि करना, अब विधि कैसे करें? तो विधि का जो ज्ञान होता है उस ज्ञान को हमें अपने कर्म में बार बार उसका अभ्यास करना पड़ता है। जब हम बार बार अभ्यास करते हैं तब वो विधि पूर्वक होता है। मैं एक छोटा सा बहुत चालू मिसाल देती हूँ। बचपन में मैं जब छोटी थी तो लौकिक माँ हमको रोटी को कैसे बेलना वो सिखाने के लिए, आटा कैसे बांधना वहाँ से लेकर के रोटी बेलने तक हमको सारी विधि सिखाकर प्रैक्टिस कराई, अभ्यास कराया। जब अभ्यास हो गया तो हमने बनाना सीख लिया। ठीक उसी प्रकार आप यदि जीवन में कोई श्रेष्ठता प्राप्त करना चाहते हो, कोई ऊंच पद, कोई ऊंची पदवी या कोई जीवन में ऊंची सफलता या आपकी मनोकामना आप पूर्ण करना चाहते हो, तो उसके लिए जो करने योग्य पुरुषार्थ है, मेहनत है या तदबीर है, वो आपको करनी पड़ती है, परंतु उसके लिए अभ्यास करना अति आवश्यक है। और हाँ, अभ्यास करते करते न अपनी सिद्धिदात्री माँ को भूलना, उस पूज्य देवी को भूलना, और ना ही उनको शक्ति देने वाले परम प्रिय परम पिता परमात्मा को भूलना। दोनों को याद करते हुए सिद्धिदात्री देवी और उनको देने वाले दाता, उनके शिव पिता, दोनों को याद करना न भूले। और आप उन दोनों को याद करके जो करने योग्य अभ्यास है वो अभ्यास आप शुरू कर दें और फिर आप देखिए कैसे विधि से सिद्धि प्राप्त होगी। जैसे आपने स्कूल कॉलेज में पढ़ा, आप डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, कोई राजनीतिक नेता बना, कोई धार्मिक नेता बना, अलग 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 क्षेत्र में महान आत्माएं बन गई। बस तो चलो सिद्धिदात्री देवी के भक्तों या बच्चों, आप भी सिद्धिदात्री देवी के याद में, स्मृति में ये अभ्यास करना शुरू कर दो। ओम शांति।